बच्चों, हमने पिछले पार्ट में श्वसन तंत्र के बारे में या गैसेस एक्सचेंज के बारे में जो उसकी परिभाषा है, श्वसन क्या है, ब्रीदिंग क्या है और छोटे ऑर्गेनिज्म में ये किस तरह से ये प्रक्रिया होती है, उसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की थी। और मुख्य बात, श्वसन और श्वासोच्छ्वास में क्या अंतर है ये भी हमने देख लिया था। अब हम मुख्य रूप से मनुष्य में श्वसन तंत्र किस तरह का होता है, कौन-कौन से अंग इसमें शामिल होते हैं और ये काम कैसे करता है, यानी इसकी फिजियोलॉजी पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मनुष्य का श्वसन तंत्र जो है, जिसमें गैसीय आदान प्रदान के लिए एक सुविकसित तंत्र पाया जाता है जिसको श्वसन तंत्र कहते हैं, और ये श्वसन तंत्र कई अंगों का बना होता है, जिसमें संवाहक अंग भी होते हैं और प्रमुख अंग जो है वो फेफड़े होते हैं। अगर हम इसके पूरे अंगों की बात करते हैं तो हम इनको दो समूह में बांटते हैं। एक है संवाहक अंग, कंडक्टिंग ऑर्गन्स, और दूसरा है लंग्स, यानी लंग्स जो है वो मेन ऑर्गन है। अब कंडक्टिंग ऑर्गन्स जो है वो आ, हम कह सकते हैं कि ये ब्रीदिंग की जो प्रोसेस है, यानी कि बाहरी जो हवा है उसको मुख्य अंग यानी फेफड़े तक पहुंचाने में ये मदद करते हैं। तो इसमें कौन-कौन से अंग शामिल हैं संवाहक अंग में, इसको देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें आता है नॉस्ट्रिल यानी नासिका छिद्र, फिर है नजल कैविटी या नजल चैम्बर जिसको बोलते हैं, फिर है फेरिंग्स, फिर है larynx, trachea, bronchi and bronchioles. ये सारे अंग जो हैं वो कंडक्टिंग ऑर्गन्स कहलाते हैं, संवाहक अंग कहलाते हैं, जो ये मदद करते हैं हवा को फेफड़ों तक पहुंचाने में। अब दूसरा जो मुख्य है वो है फेफड़े, यानी कि ये प्रमुख अंग है हमारे श्वसन तंत्र का, जहां पर गैसीय आदान प्रदान होता है और कैसे हवा अंदर आकर ऑक्सीजन का कैसे आदान प्रदान होता है और कैसे वो अंगों या ऊतकों या कोशिकाओं तक पहुंचती है, इसको हम समझेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले कंडक्टिंग ऑर्गन्स की बात करते हैं, यानी ये श्वसन तंत्र में सबसे पहले जो कंडक्टिंग ऑर्गन्स आ रहे हैं, और ये शुरुआत कहाँ से हो रही है, नॉस्ट्रल से हो रही है, यानी नासा छिद्र से हो रही है। तो हम सिलसिलेवार ये सारे अंगों को, इनका काम क्या है और इनकी एनाटॉमी क्या है, उस पर चर्चा करते हैं। तो पहले हम देखते हैं, आपने जैसी पिक्चर में भी देख रहे हो, नॉस्ट्रल सबसे पहला भाग है, नासा छिद्र है, ये बाहरी छिद्र जो मुंह के ठीक ऊपर स्थित होता है। आप ये जानते हैं, ये दो जो है हमारे नासा छिद्र हैं। और ये भी आप, क्योंकि ये बाहरी अंग है तो आप इसको महसूस करके पता भी कर सकते हैं कि ये जो आप देखते हो यहाँ पर, ये सेप्टम है, जिस सेप्टम के द्वारा दो दो नॉस्ट्रिल हैं और दो नॉस्ट्रिल आगे जो है दो नेजल चैम्बर में यानी कि नासा गुहा में खुलेंगे। तो दोनों नासा छिद्र जो है ये देख रहे हो सेप्टम के द्वारा, एक पतली पट्टी के द्वारा अलग होते हैं। तो पहला भाग हो गया हमारा नॉस्ट्रिल या नासा छिद्र। अब ये नासा छिद्र दूसरा हिस्सा यानी श्वसन तंत्र का संवाहक अंग का जो दूसरा भाग है वो है नेजल पैसेज। ये उसमें खुलता है यानी नॉस्ट्रिल जो है इसमें, इस पैसेज में खुलता है और श्वसन तंत्र का कह लो ये प्रथम भाग है। नॉस्ट्रिल नेजल चैम्बर या नेजल कैविटी में खुलता है। ब्रीदिंग के समय यानी श्वासोच्छ्वास के समय ली गई हवा इनके द्वारा यानी नॉस्ट्रिल के द्वारा कहाँ आएगी? नेजल चैम्बर में आएगी या नेजल कैविटी में आएगी। और नेजल कैविटी में आकर यहाँ नॉस्ट्रिल तथा नेजल कैविटी की आंतरिक सतह पर, हम दोनों की बात कर रहे हैं यानी नॉस्ट्रिल और जो नेजल चैम्बर है यानी कैविटी है, दोनों की आंतरिक सतह पर म्यूकस मेम्ब्रेन पाई जाती है और यहाँ पर सिलिएटेड एपिथेलियम टिश्यू पाया जाता है। सिलिएटेड का मतलब है ये रोमा भी होते हैं यानी रोम्स रहते हैं, या कहना चाहिए हेयर्स रहते हैं। और ये सिलिएटेड एपिथेलियम होने के कारण इसमें कई हेयर्स होते हैं, रोम होते हैं, म्यूकस ग्लैंड भी होती हैं जो म्यूकस का सिक्रेशन करती हैं। इसका कार्य समझने की हम कोशिश करते हैं क्योंकि ये म्यूकस जो है लसलसा पदार्थ है जिसके कारण अंतर आंतरिक सतह जो है वो नम और लसलसी हो जाती है। और जब हम श्वास लेते हैं अंदर में यानी ब्रीदिंग की प्रोसेस में जब इनहेलेशन होता है तब जो अंदर हवा आ रही है उसमें धूल के कण और सूक्ष्म जीव भी हो सकते हैं। तो ये रोम जो है या म्यूकस ग्लैंड से जो स्रावित म्यूकस है इसमें ये धूल के कण और सूक्ष्म जीव जो है वो फंस जाते हैं। मतलब आप समझिए कि जो धूल हवा में जो ये धूल के कण और सूक्ष्म जीव हैं वो आगे श्वसन तंत्र के हिस्सों में जाने से ये रुक जाते हैं। अभी आप देखेंगे आगे और पूरे इस पार्ट में यानी ये पैसेज में यानी श्वसन तंत्र का जो कंडक्टिंग ऑर्गन है पैसेज में ही ये सारे सिलिएटेड एपिथेलियम टिश्यूज होते हैं, इसमें रोम रहते हैं और ये म्यूकस ग्लैंड्स होती हैं जो हर जगह पर सूक्ष्म जीवों को रोकने का प्रयास करते हैं, धूल के कणों को अंदर जाने का रोकने का प्रयास करते हैं ताकि शुद्ध और प्योर हवा जो है वो अंदर लंग्स तक पहुंचे। दूसरी बात, जब जैसे ही नॉस्ट्रिल से यानी नासा छिद्र से जब हवा प्रवेश होती है तो चूंकि आप जान रहे हैं हमारा बॉडी टेम्परेचर है वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है।
बाहर का टेम्परेचर जो है वो बदलता रहता है। ठंड में ये दो तीन डिग्री में हो सकता है। आप जानते हैं कि कई कई ऐसे जगह भी हैं जहाँ पर वो माइनस में भी चला जाता है, कहीं ज़ीरो भी होता है। और गर्मी के दिनों की बात करें तो ये करीबन कभी-कभी 45, 46, 48 डिग्री भी पहुँच जाता है। अब हमारा बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस है और बाहर का टेम्परेचर में इतना वेरिएशन है, यानी विविधता है। तो जब ये हवा अंदर जैसे ही एंटर करती है तो वहाँ नेज़ल पैसेज में पहुंचकर ये हवा जो है हमारे बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग हो जाती है, यानी कि उतनी गर्मी, मतलब उतना ही तापमान की हो जाती है, यानी 37 डिग्री सेल्सियस आप कह सकते हैं उतनी हो जाती है और नम हो जाती है, मॉइस्ट हो जाती है। तो नेज़ल पैसेज में आने से ये दो काम होते हैं। पहली बात आपने समझ लिया कि ये धूल के कणों को और सूक्ष्म जीवों को रोक रही है, और दूसरा हवा जो है वो शरीर के तापमान के बराबर हो गई। अब ये दूसरा भाग था हमारा। नेजल चैम्बर की आगे हम बात करते हैं, ये तीन भागों से बना होता है। जैसे आप ये देख रहे हैं, वेस्टिबुलर रीजन है, रेस्पिरेटरी रीजन है और ऑल्फैक्टरी रीजन है। तो पहला हम बात करते हैं वेस्टिबुलर रीजन जो है, ये बाह्य नासा के ठीक पीछे वाला हिस्सा है जिसमें त्वचा भी उपस्थित होती है। अब इसमें भी जो है रोम होते हैं और तेल ग्रंथियां होती हैं, जो कि मुख्य काम इनका भी वही है कि ये सूक्ष्म जीवों को और धूल के कणों को पास होने से रोकते हैं। अब दूसरा हम बात करते हैं रेस्पिरेटरी रीजन की, तो इसमें जो है म्यूकस ग्लैंड बहुत ज़्यादा होती हैं, श्लेष्म ग्रंथियां बहुत ज़्यादा होती हैं, जिसके द्वारा म्यूकस का सिक्रीशन किया जाता है। आप इसका अनुभव भी किए होंगे, कभी आपको सर्दी ज़्यादा हो जाती है तो लसलसा पदार्थ जो है वो बाहर निकलता है, उस सूक्ष्म जीवों का इन्फेक्शन हो जाता है जिसके कारण वो तरल पदार्थ में बदल जाता है और वही तरल पदार्थ जो है या लसलसा पदार्थ जो है वो बाहर निकलता है। तो ये पूरे ट्रैक में आप देख रहे हो कि म्यूकस ग्लैंड्स बिल्कुल मौजूद हैं। यहाँ पर जो है नेक्स्ट पार्ट जो है रेस्पिरेटरी रीजन है। रेस्पिरेटरी रीजन में भी म्यूकस ग्लैंड बहुत ज़्यादा संख्या में पाई जाती है और इसमें ब्लड वेसल्स ज़्यादा होने के कारण ये गुलाबी रंग की दिखाई देने लगती हैं। इसमें भी ये देख रहे हो दो तरह की ग्लैंड्स हैं, एक है म्यूकस सेल्स होती हैं और सीरस सेल्स होती हैं। म्यूकस सेल्स म्यूकस का सिक्रेशन करती हैं और सीरस सेल जो हैं वो जल युक्त पदार्थ, ऐसा द्रव पदार्थ होता है, उसका सिक्रेशन करती हैं। तीसरा इसका भाग आता है ऑल्फैक्टरी रीजन। ऑल्फैक्टरी रीजन जो है उसमें अब हम बात कर लें कि इनमें तीन कॉन्की भी पाए जाते हैं। जो रेस्पिरेटरी रीजन है उसमें तीन कॉन्की होते हैं, सुपीरियर होता है, इंफीरियर होता है और मिडिल कॉन्की होता है। ये जैसे आप पिक्चर में आप देख रहे हो।
तो ये तीनों कॉन्की हैं। इसके बाद हम जब देख रहे हैं ऑल्फैक्टरी रीजन, तो ये ऑल्फैक्टरी रीजन जो है सुपीरियर और, और जो नेजल चैम्बर है उसके ऊपर पाया जाता है। ये पीले रंग का होता है। यहाँ से ही ऑल्फैक्टरी नर्व निकलती हैं जो ब्रेन तक पहुँचती हैं। अब यहाँ मुख्य बात समझने की है कि जैसे गंध युक्त हवा अंदर जा रही है, तो चूंकि ये गंध का एहसास कराने वाला रीज़न है, इसलिए ये क्या कर लेता है, रोक लेता है, ऐसी गंध युक्त हवा अंदर नहीं जाती, क्योंकि आप आ, समझ सकते हैं उसमें बहुत ज़्यादा ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, सूक्ष्म जीव होंगे जो सांस के जरिए हमारे अंदर जाकर हमें बीमार कर सकते हैं। तो ये रुक जाता है, रोक देता है कह लो, तो ये गंधयुक्त हवा फिर आगे नहीं जाती है। और आप भी ऐसा महसूस करते होंगे कि कभी आप ऐसे वाली जगहों में जब गुजर रहे हैं जहाँ पर बहुत गंदी स्मेल आ रही है, गंध आ रही है, तो आप नाक को बंद कर लेते हैं। तो कुछ समय के लिए आप बंद कर लेते हैं और जैसे ही वहाँ से गुजरते हैं फिर आप गहरी सांस लेते हैं, क्योंकि तब तक आ, आपके अंदर में वो जो हवा की कमी हो जाती है, तो आप ज़ोर से सांस लेते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हवा जो है वो अंदर जा सके। अब हम उसके आगे बात करते हैं फेरिंग्स की, यानी ग्रसनी की। ग्रसनी जो है श्वास नली का वह भाग होता है जहाँ पर पाचन तंत्र और वायु मार्ग दोनों ही क्रॉस करते हैं, यानी इस तरह से क्रॉस कर रहे हैं। आपने पाचन तंत्र में भी पढ़ा होगा कि जो अपना श्वास का जो मार्ग है, जो वायु मार्ग है, और पाचन तंत्र का जो वायु पाचन नली है यानी एलिमेंट्री कैनाल है, फेरिंग्स में आकर ये दोनों जो है आकर क्रॉस होते हैं, यानी कि यहाँ पर दोनों कहना चाहिए एक जगह पर मिलते हैं। और कहना चाहिए कि फेरिंग्स में एक जो छिद्र होता है, ग्लॉटिस होता है, यानी श्वास नली जो है ग्लॉटिस के द्वारा इस फेरिंग्स से जुड़ी रहती है, और ग्लॉटिस जो जो छिद्र है वो एक फ्लैप के द्वारा, यानी एक छद होता है जिसके द्वारा ये ढका होता है, जिसको एपिग्लॉटिस कहते हैं। अब जब हम भोजन लेते हैं तब क्या होता है, क्योंकि वायु मार्ग में यदि भोजन चला जाएगा तो मुश्किल हो जाएगी, इसलिए क्या होता है कि ये ग्लॉटिस के ऊपर जो फ्लैप है यानी एपिग्लॉटिस जो है वो उसको ढक लेता है, यानी वायु मार्ग ढका जाता है। और जब हम निगलते हैं तब उस समय वो अपना जो भोजन का जो मार्ग है वो खुला रहता है, यानी निगलते समय कहना चाहिए कुछ सेकंड के लिए हमारी सांस जो है वो बंद हो जाती है। और टेंथ में आपने इसकी एक एक्टिविटी भी की होगी। तो बाकी समय जो है वो ग्लॉटिस जो छिद्र है वो खुला रहता है। तो ये फेरिंग्स की बात हो गई।
अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कंठ की, यानी लैरिंग्स की, जो ध्वनि उत्पादक अंग भी कहलाता है, यानी ये एक बॉक्स नुमा रचना है जिसमें एक कैविटी होती है और अंदर की जो गुहा को हम लैरेंजियल चैम्बर भी कहते हैं और ये हमारी चौथी से छठवीं ग्रीवा कशेरुकाएँ जो हैं उसमें ये सीधे स्थित रहता है, यानी फोर्थ टू सिक्स्थ में ये हमारा कंठ जो है या ये बॉक्स नुमा रचना जो है वो मौजूद रहती है। और ये जो कंठ है चार प्लेट्स इसको सहारा देती हैं, कौन-कौन सी हैं इसके हम बात कर लेते हैं। पहले आप देख रहे हो थायराइड कॉर्टिलेज है, ये सारे उपास्थियों से बने हुए हैं, तो थायराइड कॉर्टिलेज है। ये सी आकार की बड़ी उपास्थि नुमा रचना है, यानी ये कहना चाहिए सबसे बड़ी ये रचना है और ये अग्र एवं पार्श्व भाग को सहारा देती है और ये बीच में एक पट्टी के द्वारा दो भागों में बटी रहती है जिसको लैमिना कहते हैं। आंशिक मध्य भाग में ये जुड़े रहते हैं। पश्च भाग पर इसके दो प्रोसेसेस या प्रवर्ध निकले रहते हैं जिसको सुपीरियर एंड इंफीरियर कॉर्नो भी कहते हैं। तो ये थायराइड कार्टिलेज हो गया, पिक्चर में भी आप जैसे देख पा रहे हैं। दूसरा है एरिटेनॉइड कार्टिलेज, ये एक जोड़ी होती है, ये त्रिकोणीय उपास्थियां हैं जो कंठ के पश्च भाग में होती हैं। ये हमने जैसे थायराइड की बात की, ये अग्र एवं पश्च भाग में और वो पश्च भाग में है, पार्श्व भाग में था वो। नेक्स्ट है इसका क्रिकॉइड, ये रिंग के समान यानी छल्ले नुमा उपास्थि है जो निचले भाग को सहारा देती है। अब आप समझ गए, अग्र और पार्श्व भाग में आपका थायराइड है, आपका पश्च भाग में है एरिटेनॉइड और नीचे में है क्रिकॉइड। तो इस तरीके से ये बॉक्स नुमा जो रचना है, ये ध्वनि उत्पादक यंत्र है जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। आप आश्चर्य करेंगे कि इससे अब कैसे ध्वनि उत्पन्न होती है। तो इसमें हम देखते हैं कि इसकी गुहा में यानी इसकी कैविटी में यानी लैरिंजियल चैम्बर में दो जोड़ी वोकल कॉर्ड्स होते हैं, वाक रज्जु होते हैं जो एरिटेनॉइड के द्वारा और थायराइड कॉर्टिलेज के द्वारा सीधे तने रहते हैं। जैसे आप यहाँ ऐसे देख भी रहे हैं, सीधे तने रहते हैं। ये वोकल कॉर्ड्स जो है स्क्वेमस एपिथेलियम द्वारा आवृत रहते हैं और इनके नीचे पीले तंतु होते हैं और यही पीले तंतु जो है जब हवा आती है तब ये कंपन करते हैं। ये वोकल कॉर्ड्स जो है ग्लॉटिस को अपने स्वतंत्र सिरों पर ये मध्य में इसको बंद कर देते हैं। अब वयस्क होने पर ये हम यदि यंत्र की बात करें, वयस्क होने से पहले लड़के और लड़कियों में जैसे आवाज़ आप जान रहे होंगे कि कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है लड़के और लड़कियों की आवाज़ में, लेकिन जैसे ही प्यूबर्टी एज स्टार्ट होती है लड़कों की आवाज़ भारी होना चालू हो जाती है, यानी ये जो है बॉक्स जो है थोड़ा बड़ा आकार का होने लगता है और यहाँ आप देखते हैं लड़कों का यहाँ निकला रहता है जिसको एडम्स एप्पल भी कहते हैं। अब इससे ध्वनि कैसे उत्पन्न होती है? तो जैसे लंग्स से श्वा जो सांस ली गई थी, जो हवा बाहर निकल रही थी, तो ये जो तंतु हैं उनमें कंपन होने लगता है और ध्वनि उत्पन्न होती है। ध्वनि उत्पादक में और भी हमारे जैसे मुख गुहा है, होंठ हैं, नाक है और जीभ भी जो है वो मदद करते हैं, यानी कि उनके सहारे भी हम कई सारे आप शब्दों को जान रहे होंगे कि हम होंठों के सहारे बोलते हैं, कई चीज़ को समझ रहे होंगे कि हम मुख गुहा से बोलते हैं, या किसी चीज़ को आप समझ रहे होंगे नाक की सहायता से बोलते हैं। तो ये इस तरीके से हमने ये इसका जो श्वसन तंत्र का एक मुख्य भाग कंठ जो है, ये भी कभी-कभी आपको प्रश्न आता है, उसके बारे में बात की कि इसकी संरचना किस तरीके से है और ये किस तरीके से ध्वनि का उत्पादन करता है। और ये जो हमने जैसे वोकल कार्ड्स की बात की, ये तने हुए रहते हैं। आप कभी गिटार या कोई भी वाद्य यंत्र देखे होंगे, उनकी तारें जो है वो वीणा वगैरह देखा होगा तनी रहती हैं, तो उसको उन लोग क्या करते हैं, ऐसे ब, आ, मतलब छेड़ उंगली से करते हैं या और भी कोई स्ट्रिप रहती है जिससे उसको ऐसा दबाते हैं या उसको हिलाते हैं, जिसके कारण जो है वो कंपन होता है, आवाज़ उत्पन्न होती है। तो यहाँ भी वही है कि दो वोकल कार्ड्स तने हुए रहते हैं, आ, हवा जब लंग से बाहर आती है तो इनमें कंपन होता है और आवाज़ उत्पन्न होती है। कंठ के बाद श्वास नली की बात करते हैं। श्वास नली जिसे वायु नली भी कहते हैं, श्वास नाल भी कहते हैं और ट्रैकिया भी कहते हैं। ये ट्रैकिया जो है वो पूरे गर्दन की लंबाई में स्थित होता है और लगभग ये 12 सेंटीमीटर लंबी होती है। ये सी के आकार के छल्लों की बनी होती है। ये छल्ले अधूरे होते हैं और पृष्ठ तल पर ये छल्ले जो हैं वो अधूरे होते हैं। वेंट्रल तल पर यानी वेंट्रल सरफेस पर ये कंप्लीट होते हैं। ये चूँकि उपास्थि के बने होते हैं छल्ले, तो जब हवा नहीं भी रहती है तब भी ये श्वास नाल को पिचकने नहीं देते हैं, यानी उसका, क्योंकि उसको साधे रखते हैं और उपास्थि के ही बने रहते हैं तो नरम होते हैं। जब हवा अंदर प्रवेश करती है तो थोड़ा सा ये फूल भी जाते हैं। अब इसके पूरी संरचना में यदि हम देखें तो इसमें भी सिलिएटेड ग्लैंडुलर सेल्स के बने हुए टिश्यूज होते हैं, जहाँ पर म्यूकस का सिक्रीशन होता है, श्लेष्मा का सिक्रीशन होता है और यही सिक्रीशन जो है इस पूरे हिस्से को नम और लसदार बनाए रखता है। जैसे हमने शुरुआत से ही बात की कि नॉस्ट्रल से स्टार्ट किया था, तब से भी हमने बोला कि यहाँ पर म्यूकस ग्लैंड्स होती हैं जो म्यूकस का सिक्रीशन करती हैं और उसका मुख्य काम हमने समझ लिया था कि ये डस्ट पार्टिकल्स को रोकने में मदद करती है और साथ में सूक्ष्म जीव जो एंटर कर रहे हैं हवा के साथ उसको भी रोकने में मदद करती है। तो बाई चांस कुछ और माइक्रो ऑर्गेनिज्म अंदर तक आ जाते हैं, ट्रैकिया तक आ जाते हैं, तो वहाँ भी आप देख रहे हैं यहाँ पर भी उनको रोकने का प्रबंध है, यानी श्वास नाल में भी म्यूकस ग्लैंड है जो म्यूकस सिक्रेट करके इनको रोकने का प्रयास करते हैं। अब इनकी बाहरी सतह पर संयोजी ऊतक की एक पतली परत भी होती है। तो ये है श्वास नाल यानी ट्रैकिया, जो कि लंग्स को कंठ से जोड़ता है या फेरिंग्स कह लो, नेजल फेरिंग्स से जोड़ता है। अब हम अगले और हिस्से की बात करते हैं, ब्रोंकी एंड ब्रोंकियोल्स की बात करते हैं। अब ये श्वास नाल जो है, ट्रैकिया जो है, आगे जाके श्वास नाल का कुछ हिस्सा वक्ष गुहा में भी आ जाता है। अब ये जैसे और आगे बढ़ रहा है तो ये दो भागों में बढ़ जाता है और अपने अपने फेफड़ों में ये एंटर करता है, जिसको बोलते हैं ब्रोंकस। अगर हम प्लूरल की बात करते हैं तो इनको ब्रोंकी बोलते हैं, और यदि अब सेपरेटली जब ये लंग्स में जा रहे हैं तो उनको हम कहते हैं ब्रोंकस। तो ये ब्रोंकस जो है वक्षी ट्रैकिया यानी वक्षी गुहा में जाकर दो शाखाओं में बढ़ गई, जिसको हम ब्रोंकस कह रहे हैं। अब लंग्स में जाकर जैसे ही ये एंटर करती है लंग्स में, ये कई शाखाओं में बढ़ जाती है, पतली पतली शाखाओं में बढ़ जाती है। एंटर करने के बाद फिर और कई शाखाओं में बढ़ जाती है, जिसको ब्रोंकियोल्स कहते हैं। अब आप ये चित्र देख रहे होंगे तो प्राइमरी ब्रोंकियोल्स दिख रहा है, फिर आगे जब बढ़ गई है तो सेकेंडरी ब्रोंकियोल्स दिख रहा है, फिर आगे बढ़ गई है तो टर्शरी ब्रोंकियोल्स दिख रहा है। तो अब यदि लंग्स की हम संरचना की बात करें तो ये कई सारी ऐसी नलियाँ में शाखाओं में विभाजित हो जाती हैं और आगे चल के हम देख रहे हैं कि ये ब्रोंकियोल्स आगे दो से ग्यारह शाखाओं में बट जाती है, जिसको एल्वियोलर डक्ट्स कहते हैं। ये वायुकूपिका वाहिनी कहते हैं। वायुकूपिका वाहिनी का अंतिम सिरा भी कोशों में समाप्त होता है, जिसको सेक्स कहते हैं। ये एल्वियोलर सेक्स कहलाते हैं। एल्वियोलर सेक्स भी यानी ये कोश भी अनेक कोपिकाओं में अंतिम सिरा जो कह लो, ये कोपिकाएं होती हैं, एल्वियोलाई होती हैं। यही एल्वियोलाई जो है गैसीय आदान प्रदान का मुख्य भाग है, यानी कहना चाहिए यहीं पर गैसीय आदान प्रदान होता है।
तो ओवरऑल यदि हम बात करें स्टार्टिंग से लेकर कि कैसे नासा छिद्र से हमारा श्वसन तंत्र की शुरुआत होती है, फिर नेजल पैसेज की हमने बात की, फिर फेरिंग्स की बात की, हमने लैरिंग्स की बात की, हमने ट्रैकिया देन ट्रैकिया से आगे ब्रोंकी है, ब्रोंकी यानी दो शाखाओं में बढ़कर लंग्स में जाते हैं और लंग्स में भी आप देख रहे हैं कई सारी शाखाएं बढ़ जाती हैं और अंतिम आप देख रहे हो वायु कोपिका बनाती है। और आ, बहुत ज़्यादा यदि दोनों लंग्स को मिला लिया जाए, दोनों लंग्स की एल्वियोलाई की बात की जाए तो लगभग ये एक करोड़ एल्वियोलाई हमारे दोनों लंग्स में प्रेजेंट होते हैं। और ये गुब्बारे नुमा कहना चाहिए पतली नम संरचना है जो हमेशा गीली बनी रहती है। हमने पहले भी जब बात की थी कि जो रेस्पिरेटरी सरफेस है उसको नम, मॉइस्ट एंड थिन होना, लार्ज होना बहुत ज़रूरी है। अब लार्ज की ही बात करें तो ये लगभग यदि पूरा एरिया को मिला दें तो 100 मीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल होता है जहाँ पर जाकर ये गैसीय आदान प्रदान होता है। तो अभी हमने ये कंडक्टिंग ऑर्गन्स की बात की, अब हम इसके मुख्य अंग फेफड़ों की बात करेंगे।